अगर आप अपने शेंपू में कुछ चीजों को एड़ करके अपनी बालों में लगाएंगे तो यकीन वानिए इसके यूज से आपके बालों का जड़ना टूपना हमेशा के लिए बंद हो जाएगा और आपके बाल तेजी से बढ़ने भी शुरू हो जाएंगे आप चाहिए शेंपू जो भी यूज करना है आपको मातर उस सेंपू को लेना है और उसे अपने बालों में कुछ इस तरह से लगाना है जिससे आपके बालों की हेर ग्रोथ बढ़ने से कोई भी ना रोप पाए तो आपके इस नुजखे में फ्रेंट्स मैंने एक सेंपू को एक क्लिन बाउल में निकाल लिया है इसके बाद आपको इसमें एड करना होगा विटामीनी कैपसूल आपको फ्रेंट्स इसमें इवन कंपनी की 400 mg का एक विटामीनी कैपसूल एड करना होगा अगर आप दो शेंपू के पाउच यूज करते हैं तो आप दो शेंपू भी ल पाने जाती है तो अगर आपकी बालों की जड़े एकदम बेजान और कमजोर हो गई है उनमें पोर्षन की कमी हो गई है तो उन्हें फ्रेंड्स फिर से ताजगी देने के लिए आपको इसमें आदे चम्मच से ज्यादा गिलिसरीन एड करना होगा ताकि यह आपकी बालों की जड़ों को पोशन दे सके और उन्हें मजबूती भी दे इसके बाद आपको इसमें एड करना होगा अलोवेरा जेल आपको फ्रेंड्स इसमें एक चम्मच अलोवेरा जेल का एड करना होगा इसकी बाद प्रेंड्स आप इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लीजेगा और मिक्स करने के बाद आपको इससे अपने बालों को वोश करना होगा जब भी आप अपने बालों को वोश करने जाएंगे तो फ्रेंड्स मातरी से एक से डेड़ मिनिट लगेगा इस बंद हो जाएगा और आपके बाल तेडी से बढ़ने भी शुरू हो जाएगे तो देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है मिक्स होने के बाद आपको ये कुछ इस तरह का बन कर दिखाई देगा तो इससे अपने बालों को वोश दीजे हलकी हाथों से बालों की जड़ो की मसा तो आप भी अगर अपने बालों की hair growth को बढ़ाना चाहते हैं तो इसका जरूर यूज कीजिएगा तो गाइस यह था आज का मेरा वीडियो आज के वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट्स के जरे भी मुझे जरूर बताए कि आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा और गाई जाते जाते चैनल को सब्सक्रेब करना ना भूले ताकि आपको फ्रेंड्स मेरे यह वीडियो इसी तरह से मिलते रहें तो मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई दोस्तों